फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का वेलकम है हमारे और आपके यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, आप लोग Aadhar e-pds center open कर सकते हैं एंड दोस्तों आप सभी लोग को हर मंथ पंद्रह हज़ार रुपये तक का कमीशन या दोस्तों सैलरी मिलेगा, जो कि दोस्तों गारंटेड होगा एंड दोस्तों लाइफ टाइम के लिए आप सभी लोग को पंद्रह हज़ार रुपये तक का कमीशन मिलेगा। साथ ही साथ दोस्तों जैसे जैसे आप सभी लोग का काम बढ़ेगा उस प्रकार से दोस्तों आप सभी लोग की जो सैलरी है, कमीशन है, वो बढ़ती जाएगी। तो ये फुल्ली गवर्नमेंट है, तो दोस्तों आप सभी लोग को टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब दोस्तों Aadhar e-pds सेंटर क्या होता है, चलिए इसके बारे में जान लेते हैं। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा और दोस्तों नफ्सा के द्वारा आप सभी लोग को पता होगा पूरे भारत देश में दोस्तों राशन वितरण किया जाता है, बिल्कुल मुफ्त में, बहुत ही कम दामों में वितरण किया जाता है, जिसको दोस्तों राशन दुकान कहा जाता है। अब दोस्तों जितने भी सामान्य व्यक्ति हैं जो कि दोस्तों अपना कुछ बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं या दोस्तों सरकार के साथ जुड़ के या नफ्सा के साथ जुड़ के सरकारी दुकान ओपन करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप सभी लोग भी ओपन कर सकते हो, जिसको नाम दिया गया है दोस्तों Aadhar e-pds सेंटर। आप लोग Aadhar e-pds center open करके अपना एक सरकारी दुकान ओपन कर सकते हो, जिसमें कि राशन कार्ड से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा सर्विसेज लोगों को प्रोवाइड कर सकते हो एंड दोस्तों राशन वितरण की सर्विस लोगों को दे सकते हो। साथ ही साथ राशन कार्ड बनाने की, राशन कार्ड में करेक्शन करने की, राशन कार्ड में नेम ऐड करने की, ये सारे सर्विसेज दे सकते हो एंड आप सभी लोग को हर मंथ पंद्रह हज़ार रुपये तक का गवर्नमेंट के थ्रू कमीशन मिलेगा। किस प्रकार से आप सभी लोग को कमीशन मिलेगा, किस प्रकार से ये सेंटर आप सभी लोग ओपन कर सकते हो, चलिए इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल्स में बात करते हैं। नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल यानी कि department food and public distribution government of India की तरफ से, जैसे कि आप सभी लोग को पता होगा हमारे भारत देश में हर एक जगह पे सरकारी राशन दुकान खोले गए हैं गवर्नमेंट के थ्रू, जहां पे दोस्तों one nation one ration card की फैसिलिटी अवेलेबल की गई है। अगर दोस्तों आप सभी लोग के पास राशन कार्ड है तो आप लोग उस सेंटर पे जाके अपना राशन छुड़ा सकते हो। एंड दोस्तों वही सेंटर की मैं बात कर रहा हूँ, अगर नाम है e-pds सेंटर। अगर दोस्तों आप लोग वो सेंटर ओपन कर लेते हो तो दोस्तों हर मंथ आप सभी लोग को पंद्रह हज़ार रुपये तक का कमीशन मिल सकता है। बेसिकली दोस्तों आप सभी लोग को अपने स्टेट पोर्टल पर जाना होगा। जैसा कि दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोग को कुछ ऐसे स्टेट हैं जहां पे ऑनलाइन प्रक्रिया स्टार्ट की गई है, उसके बारे में मैं आप लोग को बताने वाला हूं। स्टेट के बारे में इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं जहां पे ऑनलाइन प्रक्रिया स्टार्ट है, जिसके लिए दोस्तों आप सभी लोग को मध्य प्रदेश के व्यक्ति हो तो मध्य प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा, उचित मूल्य दुकान पंजीकरण के लिए आवेदन करें। आप सभी लोग एक बार इस पर क्लिक कर दोगे। क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे कोई भी आप सभी लोग को गवर्नमेंट सेक्टर चूज करना होगा, जिस सेक्टर के माध्यम से आप सभी लोग यहाँ पे अपना राशन दुकान यानी कि e-pds सेंटर ओपन करोगे, जिसके लिए दोस्तों यहाँ पे मैं ये चूज कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे संस्था का पूरा डिटेल्स डाल देना है। साथ ही साथ दोस्तों जो भी अध्यक्ष है संस्था के उनका पूरा डिटेल्स, आधार नंबर डाल देना है, मोबाइल नंबर डाल देना है। साथ ही साथ दोस्तों जो भी व्यक्ति यहाँ पे राशन दुकान ओपन करना चाहता है उसका सदस्य का पूरा डिटेल्स डाल देना है एंड कितने सदस्य हैं, अगर दोस्तों एक से ज़्यादा है तो आप उसको एडिंग भी कर सकते हो। प्रबंधक का नाम भी यहाँ पे आप सभी लोग को डालना होगा। साथ ही साथ दोस्तों आवेदक संख्या की दुकान या गोदाम का पता, यानी कि दोस्तों जहां पर भी आप लोग सरकारी e-pds सेंटर ओपन करोगे उनका पूरा एड्रेस यहाँ पे डाल देना है। ये सारी कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं जिसको आप सभी लोग को फिलअप करनी है एंड यहाँ पे आप सभी लोग को डॉक्यूमेंट को भी अपलोड करना पड़ेगा।
डॉक्यूमेंट में दोस्तों आप सभी लोग का आधार कार्ड लग जाएगा, आप लोग का बैंक पासबुक लग जाएगा, वोटर आईडी कार्ड लग जाएगा, पैन कार्ड, ये सारे जो डॉक्यूमेंट है दोस्तों वे सारे डॉक्यूमेंट को यहाँ पे आप सभी लोग को अटैच करने पड़ेंगे। अटैच करने के बाद दोस्तों जो आप सभी लोग का सरकारी राशन दुकान है वो दोस्तों ऑनलाइन आवेदन कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आप सभी लोग की सारी डिटेल सही रहती है तो आप सभी लोग का e-pds सेंटर ओपन हो जाएगा। कुछ दिनों के बाद आप लोग को अप्रूवल के लिए बुलाया जाएगा कॉल करके एंड दोस्तों आप सभी लोग का फिजिकल तौर पर वेरीफाई किया जाएगा एंड आप सभी लोग को सरकारी राशन दुकान मिल जाएगा। उत्तर प्रदेश के हो तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, डायरेक्ट आप लोग यहाँ पे आओगे। आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी लोग को ऑप्शन मिल जाएगा अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम को चूज करने का। अगर दोस्तों आप सभी लोग के डिस्ट्रिक्ट में कोई भी सरकारी राशन दुकान ओपन करना होगा तो यहाँ पे आप सभी लोग को ऑप्शन आ जाएगा आवेदन करेगा। डिस्ट्रिक्ट को मैंने सेलेक्ट किया है, उस डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों एक भी राशन दुकान ओपन करने का यहाँ पे स्थान वो खाली नहीं है, यहाँ पे डिटेल्स ओपन हो जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों किस प्रकार से आवेदन होता है उसकी भी जानकारी यहाँ पे दी गई है, कितना शुल्क लगेगा आप सभी लोग का, यानी कि कुछ इन्वेस्टमेंट भी आप सभी लोग का लग सकता है इसको ओपन करने में। यहाँ पे आप सभी लोग को ऑप्शन मिल जाएगा प्रक्रिया क्या है, यहाँ पे पूरी प्रक्रिया आप लोग पढ़ सकते हो, किस प्रकार से आप सभी लोग आवेदन कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप सभी लोग झारखंड के व्यक्ति हो तो झारखंड के लिए भी ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है, जिसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी एक डिटेल्स में वीडियो बनाया हुआ है। अगर दोस्तों वे वीडियो आप सभी लोग को देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। उस वीडियो को देखने के बाद आप सभी लोग झारखंड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में ऑनलाइन प्रक्रिया के द्वारा आप लोग सरकारी राशन दुकान को ओपन कर सकते हो, यानी कि e-pds सेंटर को ओपन कर सकते हो। एक बार दोस्तों आप सभी लोग का e-pds सेंटर ओपन हो जाएगा तो आप सभी लोग नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल में आके साइन इन एंड रजिस्टर्ड के ऑप्शन पे क्लिक करके पब्लिक लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे दोस्तों आधार कार्ड के थ्रू किसी भी व्यक्ति का राशन कार्ड के लिए ऑनलाइन आवेदन करोगे। एंड दोस्तों आप लोग सरकारी e-pds सेंटर चलाते हो तो दोस्तों आप सभी लोग जो भी आवेदन करोगे तो दोस्तों आप सभी लोग किसी भी व्यक्ति का राशन कार्ड में करेक्शन करना हो, नया राशन कार्ड में नाम जुड़वाना हो, ये सारी चीज़ें दोस्तों आप लोग सर्विस कर सकते हो एंड आप लोगों का जो अप्रूवल है वो तुरंत ही गवर्नमेंट के थ्रू कर दिया जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों जो भी आप लोग का ब्लॉक ऑफिसर है, अगर आप लोग e-pds सेंटर हैं एंड आप लोग खुद आवेदन करते हो तो आप लोगों का जो एप्लीकेशन है वो तुरंत ही अप्रूव कर दिया जाता है। इस केसेस में दोस्तों आप सभी लोग राशन कार्ड की सारी सर्विसेज कर पाओगे। साथ ही साथ दोस्तों सरकारी राशन दुकान ओपन हो जाएगा, जिसमें कि दोस्तों one nation one ration card की तरफ से आप सभी लोगों को दोस्तों राशन वितरण करोगे। जितने कार्ड धारक आप सभी लोग के राशन दुकान पे आएंगे या राशन छुड़ाएंगे या राशन लेंगे, उस हिसाब से दोस्तों आप सभी लोग का कमीशन होगा। अगर दोस्तों मैं इन शॉर्ट में बात करूँ तो हर मंथ आप सभी लोग को दस हज़ार से पंद्रह हज़ार के अंडर तक में कमीशन मिलेगा। ये कमीशन दोस्तों अगर व्यक्ति ज़्यादा आते हैं तो ज़्यादा मिलेगा, अगर दोस्तों व्यक्ति कम आते हैं आप सभी लोग के सेंटर पे तो कम मिलेगा। तो अगर आप लोग अलग स्टेट के हो, आप लोग भी आवेदन करना चाहते हो तो आप सभी लोग को अपने जो भी जिला में जाना होगा, यानी कि डिस्ट्रिक्ट में जाना होगा। डिस्ट्रिक्ट में जाने के बाद वहाँ पे ऑफलाइन प्रक्रिया होता है, ऑफलाइन प्रक्रिया के द्वारा आप सभी लोग आवेदन कर सकते हो। आशा करता हूँ इस वीडियो में काफ़ी अच्छी जानकारी मिली होगी। मिलते हैं दोस्तों और एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।